आज हम बात करेंगे एक नए प्रोपेशन के बारे में वो है medical coding दोस्तों इंडिया में इसकी opportunity बढ़ रही है actually यह job USA से start होा था USA में बहुत सारे medical coders हमेशा लगते लेकिन इंडिया में भी आजकल इसकी demand बढ़ती जा रहे है बहुत सारे लोगों ने इसका नाम सुना नहीं होगा तो medical coding यह आपको एक mathematical या थोड़ा complicated लगता होगा यह codes होगे रहते होगे लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है दोस्तों आज इस video में आप समझ लेंगे कि medical coders actually होता कि इसके opportunity बहुत बढ़र है तो आप इस opportunity को grab कर सकते हैं दोस्तों यहां पे hospitals में medical coders लगते हैं इवन policy medical की जो companies रहती है वहां पे भी medical coders की requirement रहती है दोस्तों तो आज इस video में हम medical coding के profession के बारे में जानेगे दोस्तों इस video में मैं आपको बताऊँगा कितने tabs की coding होते हैं अगर आपको इसमें career करना है तो आपकी job profile क्या होगी इसके लिए course कौन-कौन से affordable है और qualification क्या लगते है दोस्तों अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे तो मैं आपको बता दूमी medical profession pharmaceutical profession के related videos बनाता हूँ साथ में health awareness की videos बनाता हूँ अगर आप इस professions है या अगर आपको ऐसे वीडियो अच्छे लगते तो आप मेरा चानल जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में bell icon दबाइए क्योंकि मेरी सारी वीडियो सारी notification सबसे पहले आप तक पहुंचे दोस्तों तो चले दोस्तों इस वीडियो को start करते है तो पह equipment and diagnosis into universal medical alphanumeric code यह काम क्या करते है यह रिपोर्स प्रम डॉक्टर्स कौन कौन से रिपोर्स होते है इलकुदिंग पेशेंट्स कंडिशन, diagnosis, prescription और all test यह रिपोर्ट वहां से collect करते है and they convert into the one standard alphanumeric code यह काम रहता है medical coder का तो हम बात करेंगे कुतने types के coding होते है types of coding तो पहला टाइप है ICD International classification of disease यह code established कि है WHO ने 1942 में World Health Organization में इसमें होता क्या है यह code क्या describe करता है causes of injury illness and death next coding है CPT current procedure terminology यह code maintain और established किया है American Medical Association AMANA तो यहाँ पर होता क्या है medical professional जो procedures carried out करते है clinic में तो यह सब यहाँ पर include किया जाते है third coding है HCPCS यह क्या होता है जो outpatient department में जो services प्रवाइड किया जाते है जो health care services होते है chemotherapy drugs होते यह पूरे information यहाँ पर collect करके उसमें coding में transfer किया जाते है तो यह होता है HCPCS अब बात करेंगे job description की अगर आप में इसमें career करना है तो आपको कौन से job करना पढ़ेगा तो पहला है to keep eyes on patients particular patients record such as prescription diagnostic test etc next connecting link between medical policy company and hospitals अग में बात करूंगा skills की अगर इसमें career करना है तो कौन कौन से skill आपको जरूरी है दोस्तो तो पहला skill है knowledge of anatomy and physiology next information about settlement of medical services next information about basic information about software next it should be pro starter मतलब उसे professionally आपको handle करने सब चीज़े सबी चीज़े सीखनी है और बहुत ही patient से काम करना पड़ता है यहापर बहुत सरे लोगों से information ग्यादर करनी पड़ती है यह information आपको confidential रखनी पड़ते तो यह काम रहता है medical coder का दोस्तों and last it should be ability to understand writing diagnosis दोस्तों तो यह हो गए skills required अब बात करेंगे अगर इसमें career करना है तो कौन सा course आपको करना पड़ेगा दोस्तों तो यह course है CP से Certificate for Professional Coding यह course कौन प्रवाइड करता है तो वह है American Medical Association यह course रहता है 3-5 months का यह इंडिया में available है दोस्तों इसकी piece है 22-30,000 यह part time भी कर सकते यह full time भी कर सकते दोस्तों अगर इसमें career करना है तो eligibility क्या होगी वह कौन सा भी science background का graduation आपका रहना जरूरी है दोस्तों और कैसा कौन कौन सा प्रोपेशन है जिस पे आप वीडियो चाहते वह भी आप जरूर मेशन कीजिए दोस्तों तो मिलते नेक्स टूडू में तब तक be healthy